किसान वीरों, आप देख सकते हो इस समय गेहूं की फसल बाली निकलने की अवस्था में और कहीं कहीं पे पाँच से दस परसेंट बाली निकल चुकी है। तो इस समय कई बार अधिकतर किस्मों में हल्दी रोग के प्रकोप का खतरा बना रहता है और इसी हल्दी रोग की पहचान के लिए हमें खेत के अंदर जाकर पत्तियों पर बहुत ही बारीकी से देखना होगा, जैसे कि पत्तियों में पीले रंग की धारियां या दाग धब्बे दिखाई दे रहे हैं या नहीं। और अगर फिर भी हमें ये दिखाई ना पड़े तो लाइट रंग के कपड़े पहनकर खेत से निकलने पर पीले या हल्दी रंग के दाग दिखाई पड़े तो हमें समझ लेना चाहिए कि हमारी गेहूं की फसल में हल्दी रोग का प्रकोप शुरू हो चुका है। तो इसी रोग की शुरुआती अवस्था में हमें बिना देरी किए propiconazole 25% की 200 से 250 ml प्रति एकड़ मात्रा को 150 लीटर पानी के साथ छिड़काव कर देना चाहिए। मतलब अगर ये रोग बहुत कम दिखाई दे तो इसी propiconazole 25% दवा से पूर्ण नियंत्रण हो जाएगा और आवश्यकता पड़ने पर इस दवा का 12 से 15 दिन के अंतराल पर दोबारा छिड़काव भी किया जा सकता है। इसके अलावा गेहूं की फसल की किसी किस्म में ये रोग बहुत ज़्यादा दिखाई दे तो हमें propiconazole 25% के साथ एम पैंतालीस, जिसकी सही मात्रा रहेगी 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, इन दोनों दवाओं का इस्तेमाल करने पर इस रोग पर पूर्ण नियंत्रण पाया जा सकता है। तो किसान वीरों, फसल को और भी अच्छा रखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।